कोरोना संकट के बीच देश के कई हिस्सों में शुक्रवार को चांद दिखने के बाद आज से मुस्लिम समुदाय के पवित्र महीने रमजान की शुरुआत हो गई है। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रमजान की मुबारकबाद दी है। उन्होंने Twitter पर लिखा कि मैं सभी की सुरक्षा, कल्याण और समृद्धि के लिए प्रार्थना करता हूं। यह पवित्र महीना अपने साथ दया, सद्भाव और करुणा लेकर आए। हम कोविड 19 के खिलाफ चल रही लड़ाई में एक निर्णायक जीत हासिल करें और एक स्वस्थ दुनिया बनाएं। दूसरी तरफ राहुल गांधी सहित कई नेताओं ने भी रमजान की मुबारकबाद दी है। राहुल गांधी ने कहा, इस पवित्र महीने में सभी के लिए शांति और अच्छे स्वास्थ्य की कामना करता हूं।